तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं लेकिन उससे पहले तो आपको जान लेना या अवस्यक है कि यदि मांगते हैं आप पढ़ाई को जब हम लोग छोटी जाना करते थे जब हम लोग का क्लास में इंट्री होती थी तो हम लोग आप लोग की इंटमाद वैसलिलिया मिल गई हैं सोर सब मटरियल हो गया हैं सोर से जीतने बढ़ गया हैं इस्टडी करने के लिए आप लोग की जान लोग लिखने रिखती तो जब हम लोग प्राइमरी थे आज भी अच्छी चीजिए दिवालों के लिखी अच्छी चीजिए अपके दिवालों के लिखी मिली रहेंगे तो उसमें सब लोग की एक बराबर में फोकस करता था विद्या ददात बिन में अब दुनिया के सबसे अमेर आत्मी या दुनिया के सबसे गरीब आत्मी करोड़ों पति रोड़ों पति आप हैं तो दोनों में फर्क इतना होगा नौलेज आप जोकी से उठकर आप खपड़ेली घर से उठके जोपड़ी की घर से उठकर आप माहलतर की याधरा प्राण कर सकते हैं आपने गरीबी में जर्म लिया यह बुरी बात नहीं है गरीबी में बने रहना सबसे बड़ा पेन होता है और यह बुरी बात रहता है तो आपको समझना पड़ेगा कि आप क्या चाहते हैं क्या वहीं पर बने रहा माचाते हैं या उससे आगे निकल कर आप अंतिन छोड़ तक यातर करना चाहते हैं आपका लाइफ बन जाएगा जो मानों का उदेश है 21 से 30 के मीच में जो पढ़ रहे होते हैं विद्यारते हैं 21 से 30 के में बात कर रहा हैं उनसे पोचो उबिष्ट एनॉलिजिस करके आपको बता सकते हैं यस कि लाइफ में क्या जरूरी है और कहां पर गल्दी होती है दिर इस इमोटेंट आप एमान के चलाएगा जब आप एनॉलिजिस करते हैं किसी चीज़ को बिद्या को लेके नुमेरिकल को लेके लाइफ को लेके सोसाइटी को लेके तब आपको जरूरी धक्का लगता होगा और मुझे और भी बीटे होना चाहिए था इसमें एक बात आता है कि आप दूसरे की गंती से सीख लेते हैं आप दूसरों की गंतियां से सीख लीजे यही इतियास भी करता है इतियास नहीं कर देता कि इतियास आपने कुछ नहीं सीखा खेर उसकी बात लगे हमें अपना लाइप बनाना है हमें इस आप सभी को चैक गल्स हुए चैक वाइप हुए आप जिस स्पेज में हैं जिस पड़ाओ पर हैं देर इस इंपोर्टेट टाप कि आपने क्या अभी तक एचेव किया और क्या एचीव करने के लिए कि आप संकस कर रहे हैं दो बाते हैं कि आपने एचीव क्या किया और एचीव क्या करना चाहते हैं और क्या उस टारेक्शन में आप वर्ट कर रहे हैं नहीं लोग आपको हजारों एक्जांबल देंगे लेकिन करना आपको है आपको चूज करना है आपका भविस आके हाथ में बना लो यह बिगार लो तो देक्यों फ्रे मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में